मैं आदर्श कुमार, गणित अध्यापक, राजकीय उच्च विद्यालय घसो जींद, आज के कार्यक्रम में आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज हम गुणनखंड और गुणज के बारे में सीखेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं, हम संख्याओं के साथ जोड़ घटा गुणा भाग करते हैं और उनके साथ खेलते हैं, जिसके लिए हमें जीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ इन दस अंकों की आवश्यकता होती है। यदि आप इन दस अंकों से दोस्ती कर लें तो आपको गणित में किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं होगी। आइए सबसे पहले हम गुणनखंड के बारे में एक एक्टिविटी करते हैं। यदि हमारे पास बारह कंचे हैं, आप सोच सकते हैं कि हम उन्हें कितने प्रकार से रख सकते हैं कि प्रत्येक पंक्ति में बराबर कंचे हों। हमारे पास बारह कंचों की संख्या है, जो इस प्रकार हम देख सकते हैं कि हमारे पास रखे गए हैं और हमें इन कंचों को इस प्रकार रखना है कि प्रत्येक पंक्ति में कंचों की संख्या बराबर हो। सबसे पहले हम इन्हें सिर्फ एक पंक्ति में रख सकते हैं और हमारे पास एक पंक्ति में ही कंचों की कुल संख्या बारह होगी। क्या आप कोई दूसरा तरीका बता सकते हैं? सोचिए। आपके पास कंचों की कुल संख्या बारह है। यदि हम दो पंक्तियों में बारह कंचों को रखें तो कितने कितने कंचे रखें ताकि दोनों पंक्तियों में बराबर कंचे हों? स्वीटी ने बताया छह छह कंचे होंगे और बिल्कुल सही जवाब है। आपने भी शायद यही सोचा होगा। यदि हम इस प्रकार पांच और एक छह, दूसरी पंक्ति में भी चार और दो छह, हमारे पास दोनों ही पंक्तियों में छह छह कंचे हैं। इस प्रकार हमारे पास कुल कंचे बारह हैं जिन्हें हम इस प्रकार रख सकते हैं। तीसरा तरीका हमारे पास क्या हो सकता है कि प्रत्येक पंक्ति में कंचों की संख्या बराबर हो? राजू ने बताया कि चार चार कंचे होंगे और बिल्कुल सही बताया। यदि हम तीन पंक्तियां लें तो हमारे पास चार चार कंचे प्रत्येक पंक्ति में होंगे। इस प्रकार आप देख सकते हैं हमने प्रत्येक पंक्ति में चार चार कंचों को रखा और हमारे पास कुल कंचों की संख्या बारह है।
और यदि हम चार पंक्ति लें तो तीन तीन कंचे हमारे पास होंगे और इस प्रकार से कंचों को रखा जाएगा। यदि सिर्फ दो दो कंचे प्रत्येक पंक्ति में रखें तो छह पंक्तियां हमारे पास बनेंगी और इस प्रकार हम उनको रख सकते हैं। आप देखेंगे यहाँ पर पंक्तियों की संख्या छह है और प्रत्येक पंक्ति में दो दो कंचे रखे गए हैं। इसके बाद यदि सिर्फ एक एक कंचे को हम रखें तो पंक्तियों की संख्या बारह होगी। इस प्रकार हम यहाँ एक एक कंचे को रखें तो हमारे पास बारह पंक्तियां होंगी, जिससे कि प्रत्येक पंक्ति में कंचों की संख्या बराबर हो। हमने छह प्रकार से इन बारह कंचों को इस प्रकार रखा कि प्रत्येक पंक्ति में कंचों की संख्या बराबर है। यहां हम देख सकते हैं पंक्तियों की संख्या, कंचों की संख्या और कुल कंचे किस प्रकार हमने रखे। यदि पंक्तियों की संख्या एक हो तो कंचों की संख्या बारह होगी और कुल कंचे हमारे पास बारह। यदि पंक्तियों की संख्या दो लें तो छह छह कंचे हमें रखने पड़ेंगे और कुल कंचे हमारे पास बारह। पंक्तियों की संख्या हम तीन ले तो प्रत्येक पंक्ति में कंचों की संख्या हमारे पास चार होगी और इसी प्रकार यदि हम पंक्तियों की संख्या चार लें, प्रत्येक पंक्ति में कंचों की संख्या तीन होगी। यदि पंक्तियों की संख्या छह हो, प्रत्येक पंक्ति में कंचों की संख्या दो होगी और कुल कंचे हमारे पास बारह। यदि हमारे पास पंक्तियों की संख्या बारह है तो कंचों की संख्या सिर्फ एक होगी और कुल कंचे हमारे पास बारह। इस प्रकार हम कह सकते हैं एक गुणा बारह बारह के बराबर है, दो गुणा छह भी बारह होगा, तीन गुणा चार भी बारह है, चार गुणा तीन बारह के बराबर है, छह गुणा दो भी बारह के बराबर और बारह गुणा एक भी बारह के बराबर है। जिन अंकों की गुणा से हमें बारह प्राप्त होता है वे सभी अंक बारह के गुणनखंड हैं। जैसा कि हम गुणनखंड के नाम से ही देखते हैं, गुणा के टुकड़े यानी जिन टुकड़ों से हमें वह गुणा प्राप्त होती है वही उस संख्या के गुणनखंड होते हैं। यदि हम बारह के गुणनखंडों की बात करें, सबसे पहले एक, उसके बाद दो, तीन, चार, छः और बारह, ये सभी बारह के गुणनखंड हैं। आइए अब हम अठारह के गुणनखंड की बात करते हैं। जैसा कि हमने अभी देखा, जिन संख्याओं की गुणा से हमें 18 प्राप्त होगा, वही 18 के गुणनखंड होंगे। तो हमें देखना है 18 किन संख्याओं की गुणा से आ सकता है। मोनिका ने जवाब दिया, एक गुणा अठारह से अठारह प्राप्त होता है, दो गुणा नौ भी अठारह होता है, तीन गुणा छः अठारह के बराबर है, छः गुणा तीन से अठारह प्राप्त होता है और हमारे पास नौ गुणा दो भी अठारह होता है और अंत में अठारह गुणा एक भी अठारह है। इस प्रकार हमारे पास अठारह के जो गुणनखंड होंगे वो एक, दो, तीन, छः, नौ और अठारह होंगे। ऐसी संख्याएँ ज्ञात कीजिए जो चार को पूरा पूरा विभाजित करती हैं। राजू ने हमें जवाब दिया, उसने इस प्रकार से किया। सबसे पहले उसने चार को एक से भाग किया, जिसमें भागफल चार है और शेषफल हमारे पास शून्य है। उसके बाद उसने चार को दो से भाग किया, जिसमें भागफल दो और शून्य शेष है हमारे पास। उसने तीन से जब भाग करके देखा तो भागफल एक और शून्य की जगह अब हमारे पास शेषफल एक आया। जब उसने चार को चार से भाग किया तो भागफल एक और शेषफल शून्य आया। इसमें हमने देखा एक, दो और चार से भाग करने पर हमारे पास शेषफल शून्य है, जबकि तीन से भाग करने पर शेषफल एक है। तो हम कहेंगे जिससे भी हमारे पास शेषफल शून्य आया, वे संख्याएँ चार को पूरा पूरा भाग करती हैं। हमारे पास चार जो है एक गुणा चार से, दो गुणा दो से और चार गुणा एक से प्राप्त हुआ है। तो हम कह सकते हैं एक, दो और चार संख्या चार को पूरा पूरा भाग करती हैं या विभाजित करती हैं। इससे हम एक निष्कर्ष पर पहुँचते हैं, किसी भी संख्या के सभी गुणनखंड उस संख्या को पूरा पूरा भाग करते हैं। ये आपको याद रखना है, कोई भी संख्या हमें दी हुई है उसके सभी गुणनखंड उस संख्या को पूरा पूरा भाग करते हैं।
आइए गुणनखंड का एक खेल हम देखते हैं जो दो खिलाड़ियों में खेला जा सकता है, ए और बी। हमारे पास एक से पचास तक की संख्याएँ लिखी गई हैं, जिसमें ए को एक नंबर चुनना है और बी उस नंबर के सभी गुणनखंड को उठा लेगा। यहाँ ए ने 28 चुना है, बी उसके सभी गुणनखंड लेगा, जिसमें सबसे पहले एक, उसके बाद दो, चार, सात और उसके बाद उसके पास चौदह आएगा। उसके बाद बी कोई नंबर लेगा और ए को उसके सभी गुणनखंड लेने हैं। आप देखिए बी ने 24 लिया है तो ए उसके कौन-कौन से गुणनखंडों को उठाएगा? तीन, छह, आठ, बारह। इस प्रकार आपने देखा। और यह खेल तब तक जारी रहेगा जब तक कि सभी कार्ड ना उठा लिए जाएं। उसके बाद ए और बी अपनी अपनी संख्याओं का योग करेंगे। अंत में जिसके पास भी योग अधिक होगा वही जीतेगा। आप भी अपने दोस्तों के साथ इस प्रकार गुणनखंड का खेल खेल सकते हैं। आइए अब हम गुणज की बात करते हैं, जिसे हम इंग्लिश में मल्टीपल कहते हैं। आप सोचिए, गुणज जो है वो किससे मिलता जुलता है? बिल्कुल सही, वो गुणा से मिलता जुलता है। और आप एक एक्टिविटी कीजिए। यहां पर हमने एक पट्टी ली है जिसकी जो लंबाई है वो तीन है। वो तीन सेंटीमीटर भी ले सकते हैं आप, तीन मीटर भी ले सकते हैं, तीन मिलीमीटर भी ले सकते हैं। ये तीन इकाई की हमने एक पट्टी ली है। उसके बाद हमने दो पट्टियां लगाई, उसके बाद इसी प्रकार की तीन, उसके बाद हमने चार पट्टियां लगाई और अंत में हमने पांच पट्टियां लगाई। क्या आप इन पट्टियों की कुल लंबाई हमें बता सकते हैं? समीर ने जवाब दिया, सबसे पहली पट्टी की लंबाई तीन होगी, उसके बाद छः, उसके बाद नौ, उसके बाद बारह और उसके बाद पंद्रह। जैसा कि हम देख सकते हैं, पहली पट्टी में सिर्फ हमारे पास तीन है, एक पट्टी है तो तीन गुणा एक, दो पट्टी हैं तो तीन गुणा दो से छह प्राप्त होगा। तीन पट्टियों के लिए हमें तीन गुणा तीन करना पड़ा। चार पट्टी हमारे पास हैं तो तीन गुणा चार बारह प्राप्त हुआ। पांच पट्टियां हमने ली तो तीन गुणा पांच हमें पंद्रह प्राप्त हुआ। इस प्रकार हम लिख सकते हैं एक पट्टी है तो तीन बराबर है एक गुणा तीन, दो पट्टियों में दो गुणा तीन छः, तीन पट्टियों में तीन गुणा तीन नौ, चार पट्टियों में चार गुणा तीन बारह और पांच पट्टियों में पांच गुणा तीन पंद्रह इकाई हमारी जो है लंबाई होगी। ये जो संख्याएं हमारे पास हैं तीन, छः, नौ, बारह और पंद्रह, ये संख्या तीन के गुणज हैं। यदि हमें पहला गुणज ज्ञात करना है, तीन को एक से गुणा किया, दूसरा गुणज ज्ञात करना है, तीन को दो से गुणा करते हैं। जो भी हमें गुणज ज्ञात करना है उसे हम दी हुई संख्या से यदि गुणा कर दें तो हमें उसका गुणज प्राप्त होता है। अब आपको इससे आधारित कुछ क्वेश्चंस दिए जाते हैं जो आपको करने हैं। पहला है, आठ के सभी गुणनखंड ज्ञात करें और लिखें कि आठ के गुणनखंडों की संख्या कितनी है। दूसरा, बीस के सभी गुणनखंड ज्ञात करें। क्या आप बता सकते हैं बीस के गुणनखंडों की संख्या कितनी है? पांच के पहले चार गुणज लिखें। आप एक से सौ तक पांच के कितने गुणज ज्ञात कर सकते हैं? क्या हम पांच या अन्य किसी भी संख्या के सभी गुणजों की संख्या ज्ञात कर सकते हैं? क्या बारह और तीस के गुणनखंडों में से उन गुणनखंडों को लिख सकते हैं जो दोनों के गुणनखंड हैं? और अंत में पांच और सात ऐसा कौन सा गुणज है जो सबसे पहले दोनों के गुणजों में आता है? आपको पांच और सात दोनों के गुणज लिखने हैं और उन दोनों में से छांटना है कि दोनों में कॉमन या उभयनिष्ठ गुणज कौन सा है।